सिमिन्स हमाई प Filter इसके इंदर फ़व यहा रहा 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 है स्राइट इस बहुत कम है सि GB ब्राइट नहीं है वोग गयो अ हमर्य कि ओना वह बोट अ कि इस की ब्राइट ने बहुत कम है अब इसमें देखते हैं क्या फॉल ले क्या मसला है ठीक है यह देखें इसकी कितनी काम है कुछ नजर भी नहीं आ रहे हैं तो मैंने लाइटे बन गरी है अब लाइट कोल के तो बिल्कुल ही लाइट है 100% पर बहुत काम है कि है क्या में हां कि पंधर में इसकी पेले स्क्रीन कोलते हैं क्या मसला हागा का अ pię a aaa कि इसका काड है काड चेक हो जावा इसका काड चेक करने के बाद तो हम यह चेक करें है जाक आ पेट का वक्ंटर है इसमें यह अचेक आपके यह काम ड़िद काम में भूट अतियाज से करना पड़ता है ये इसकी LED की बाएर हैं ये दो तार है जो positive negative ये इसकी साइट में LED की strip लगी विया वही रोशनी देती है ये नदरारी होगी ये strip है तो बहुत एतियास से अड़ाने हैं ये देखें ये दो तारी सी के ये देखें अलग हो रहे हैं इसमें ये पेपर भी लगे वह होते हैं बिल्कुल अलक्यास से इसकी स्ट्रीप आगई बाहर दोस्तों यह इसकी LED लगीवी होती है एक, दो, तीन, चार, पाथ, शे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, देरा, चौदा, पन्रा, सोला, सतरा, ठारा, उन्निस, भीस, इस, बाइस, टेश, चोबिस, पच्चिस 25 LED लगीवी हैं इसके अंदर और यह सब में अलग-अलग लगी भी होती है बड़ी है, हमाई में बड़ी लगी भी होंगी यह LED हैं भी आप चेक कर सकते है अगर ब्राइटनीस का मसला आ रहा है maximum fall यहां से भी हो सकता है के बाद पिर हमारा काट से भी हो सकता है इसको LED टेस्टर से भी हम चेक कर सकते है स्क्रीन टेस्टर आते है अब इसका कार्ड चेक करते है अच्छे यह देखें LED का जेग यह स्क्रीन का जेग यहां पर आ रहा है अंदर से और LED के हमारे जो positive negative है वो यह corner वाली दो पिन है चार पिन है, दो दो common हुई है यानि कि एक यह पिन और एक यह पिन यह पर LED के वोल्ड आएंगे तो अब हम इसी लोजिक के इसाफ से इस कार्ड में काम करेंगे वोल्ड हमने चेक कर लिए वोल्ड तो नहीं बेट रहे हैं हमारे वोल्ड सही आ रहे है उसके बाद हम आब इसके component चेक करेंगे एक पाइंट इदर आई गया अब इसमें लागाते हैं सबस्कों लहीं अब अप्रा बर्प मसा साबिया जील अब पाँच आप हमाँआ पाँच आप इसहांब हमारे आप लेश्टब्स एई प्राइो तोबिस знакомijke वहां के पिस्ट आ रहे हैं जिया हम देखेंगे कित्चे देरा है 900 पय करीब देरा है 1000 पय करीब देरा है 884 देरा है इसमें यह वाली लगा सकते हैं डिप वाली लगा सकते हैं इसके लिए मौर देंगे, ठीक है, यह हमने इसको लिकट करां, और लिकट करां, ऐसे ड़ी जए लगा है, पोजिटिव नेगटिव कर दियान रखना है, बहले कि आदा सस toga स्बस्दों करेंगे, यह उब कि juicy की नेगा है यहाँा रस, यहाँत्वह नेच्डान केंशिण हुख भूह दोल में रखनग है, और उसके उसे चाँ करणा कर दाना हैering इए इए है, इए है बंडो भूद्दूएट कर दोल्क दूटशे हैंايfront कर दो कि अभी यह यूटूब आवा रेडियो तो सही देरा लेकिन हमें इसको भी चेंट करने देंगे अज़ा यह यह अज़ा आपर लागा देकिन पर यह यह बाली चेंज करतें अधर यह बाला आस्क में लगाई यह ना मारा आयरन इस पर टक्राएगा यह ज़िए जागा यह भोट थोड़ा सा हाड उता है यह मोटा हुता इस विए सवह से इसको टेमप्रेशर बहुत ज्याध़ा होता है ये मुच्पिल से निकलते है एक Unterside पर लिए मैं आपको दो आइरेंसे निकाल के दिखाता हम इसलिये निकल जाताय में एक दो इसको दो आईरेंसे निकलते है एक देके मेरे दोनो आपना आइरेंस फ़ल और भराबर टेमप्रेश Haram देखें़े कीको हमाने में यह भी निकल जागा है देखें दो आयलंगे असानी से निकल एक है अब हम इसको थोड़ा सा यहीट हो रहा है इसको ठंडा होने देंगे जब तक हम दूसरे वाले चेंज कर देंगे अब इसके वाले दिखाता हूं किसे निकले अब यह गरम हो रहे हैं ठंडे हो जाएं फिर मैं आपको चेक कराते हूं दोस्तों यह हमारे लोग है आपको यह चेक कराते हैं यह 560 UF है पांस्ट और तालीज दे रहा है और यह ज़िधी 550 है तोलेरेंस तो होती है सही भी होते हैं लेकिन चेंज करते हैं तो अच्छी बात है इसलिए का अभी मैंने यह निखाले तो हीड भी होगा है हीड क्यों है ऐसे बेलियो अगे पिछे हो जाती है बाहराल मैं यह और लगा दुँ है सेम है लेकिन यह SMD टाइप है और यह डिप है यह डिप कर भी सिटा रहें कि इसे लगा दूँना है नेगेटिव पॉजिटिव का धियान रखना है मैंने पहले देख लिया था इन दोनों का नेगेटिव इस तरफ है कि यहां पर हम अजार यूएफ दस वोल्ड लगावा था उसी तरह कार दे यह भी डिप टाइप है इसको मैं SMD टाइप में लगा रहा हूं अभा मिस को कि लिंगर देंग पुरा जब काम कर रहे होते हैं तो कोशिश करते हैं कि हमारा आयरन कहीं और ना टकरा है अगर यह प्लास्टिक वगेरा पर कहीं आयरन टकराएगा तो वह अपने निशान छोड़ जागा कोई चीब जला देगा डैमिज हो जाएगी तो वह काम पर सफाई से नहीं होता तो यह साफ हो गया है जब हम शोड़ कर रहे होते हैं तो हमारा सोल्डिंग पेस्ट आगे पीचे फैल जाता है जिसकी वाएसे कार्ट गंदा नदर आता है अब हम इसको चेक करेंगे सब्लाई लगा रहा हूं पाड़ में अगर एलीडी के वार्ट बागेरा बैठ रहे होंगे तो वह अब नहीं बैठेंगे 14.5 तरही साथ पाँच वोड़ को यारे है आभी पांच वोड़ को यारा है अब हम पांच वोड़ को यारा है अब आधा इसाथ इसके और भी कंपोनेट में चेक करता हूं झाल झाल ठर्वी आज़ी आज़ी शुर्ट नाज़ी आज़ी आगद में आज़ीन तना फिर्दाय। कर दो एक लागैं कि अधियास टर्वाइ में व्हूग को बारी समयद में आज़ी नहीं से पूंदागें अधियास से पेकरें tussen इसको में आज़ीन थ्शाने के वागद तूरी इस टूप भी वड़ी है त्यास से लगती है अपना न गाणा गाणा न गाणा न अपना टो अबाइल लगती है बद्दान अपना न गाणा न वड़ी में बद्दाइल में आपको दिखाते हैं मसला क्या रहा है क्यों आ रहा है अभी मुझे इसमें कोई ऐसा फॉल्ड नहीं मिला जिसकी वर्ल्ड बैट रहा हूँ यह मैंने सप्लाई लगा दी 24 वर्ल्ड की 24 वर्ल्ड से उप्रेट है काड नाम पे आगा है काड होन हो गया हमारा अच्छा यह दो कौने की पिना यहां लास्ट वाली यह हमारी लेडी की लेडी पे देखते हैं कितने वॉल्ड आ रहे है चोधा साथ अच्छा जैसी इस पर व आरा वाल्ड हो जाते हैं मतलब यह वाल्ड बैठ रहे हैं जिसकी वाजा से हमारी एलेडी की ब्राइटनी सिलो हो रही है अब मैं यह निकालता हूं इस अप्लाई में निकाल लिए अब मैं इसके लगांगा काट अ अब भेंशा लगा दी कुए एक दो इस प्रूर लगा देता हूं तागे अब मैं इसको सप्लाई देगा है ऑन गता है अब देखते हैं LED पे हमारे कितने वॉल्ट आ रहे हैं यह हो गया हमारा नेगरिटिफ अब देखते हैं 12.8 वॉल्ट आ रहे हैं अगर यहां पर तक्रीबन 12 वॉल्ट भी आ जाए हमारे पास तो डिस्विल हमारा सही हो नहीं होगा यह दो वॉल्ट बैट रहे हैं अब इसके हमारे पास दो तरीके हैं हमने कंडेंसर डाल दिये सारे कोई वॉल्ट इससे फरग नहीं पड़ लागी मैंने पार्ट सेक कर लिए हैं अब हमें एक वॉल्ट इसका बढ़ाना है यह हो गया इसका पॉजिटिफ अगर हम इस पर लगाया है बारा नो हो गया है इस दो वॉल्ट बढ़ा देंगे या एलेडी वहां से कम कर देंगे इक यह दो तरीके हैं हमारे पास एलेडी तेज हो जाएगी ग्राइटनीस बढ़ जाएगी इसकी तो हम आपके सामने करते हैं बस माइड यूस कर रहा है औ हूँ हमारा फास से हो जाए हागा कैसा भी मसले हो पर दिदीमाग से काम करना है और इतियास से काम करना है कि दोस्तों मैं है इंपूट से दिखें चोविस पॉइंट फाइफ फॉल्ड अब यहां पर देखते हैं कि एलीडी के बढ़ लें या नहीं पढ़ लें इन्पुट की वजा से तो मैं नहीं नहीं है अब यहां पर बारा आट हैं बारा आट नहीं होने चाहिए एकम से कम 14 वोल्ड लोने चाहिए यह 13 तेरह चोधा वोल्ड होगा है हमारा डिस्प्ले हमारा ब्राइट निस बढ़ जाएगी यह यानि कि हमारे इन्पुट में कोई मसला नहीं है इन्पुट हमारी के लिए अब आगे देखते हैं इसमें क्या फॉल्ड निकलता है दोस्तों यह मैंने रिबिन निकाल दी है अब यह र ला रहे हैं मतलब अगर यह विबिन लगाने का बाद कि 14.6 वल्ड अगर हमें मिलें या 14 वल्ड मिलें तो हमारे यह ब्राइट निस बहुत अच्छी आएगी मतलब हमें एक दो वॉल्ड का मैं परका रहा है यह दो वॉल्ड हमें सही करना है यह हम सही करतेंगे ब्राइट हमारी अच्छी हो देगी हमारी इंपुट में कोई मसला नहीं है हमारा कोई क्यापिसिटर वीक नहीं है कोई SMD रिजिस्टेंस वगेरा कुछ एसी नहीं मिली अब देखते हैं हम क्या करते हैं तो हमने इसका डिस्पले खोला था उसके अंदर 25 एलीटियां लगी में थी करिख में बाने नहीं है 3-5 LED प्रेलाव हुई है यह देखें कं इसकता पॉजिटिव कोुजिटेव फॉजिटेव अब नेगटिव है नेगटिज जा लोगए फॉज्टेव इंदभ दयंदम्री कि उन्षरे विल्लमी captp अब हमारे पास दो वॉल्ट रॉप हो रहे हैं इसके लिए हम क्या करते हैं अभी हमारी LED पांच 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 पारवल लेगे तो इनको कितनी नीड है वॉल्ट की यह देखते हैं अभी इसके सर्कुट के वॉल्ट है 14.6 वॉल्ट divided by 5 2.9 वॉल्ट हमें चाहिए इस वॉल्ट में अभी हमारे पास वॉल्ट आ रहे हैं 12.8 अगर हम यह 4 4 बना दें दिवाइट इड़ वाइफ ओर तो 3.2 अगर सर्कुट के वॉल्ट 15 है 15 वॉल्ट है अगर हम डिवाइट करें 5 का प्यर बनावाए पांच से तो हमारे पास वॉल्ट आते हैं 3 वॉल्ट हमारी अगर यह पैरलल में पांच पांच का प्यर रहे तो मतलब एक लिवाइट पर तीन वॉल्ट आ रहे हैं वह भी अगर पांच पांच सप्यर बनावाए तो यह पे चोदा वॉल्ट आ रहे हैं 14 वॉल्ट आरे मैक्सिमाम ना फूरी स्टिक जल लिए अब इसमें पांच मतलब हम पंदरा को डिवाइट करें पांच तो एक लिडे का मतीन वॉल्ट मिल रहे हैं और जो के हमारे बोट अभी हमें वॉल्ट कम दे रहा है 12 वोल्ट मैक्सिमाम बारा या 13 वॉल्ट ए रहा है खेक है अगर दो एक इते तो यह 4 लेडी हो जाएंगी तो हम 13 को अगर 12 को डिवाइट करेंगे 4 LED में तो हमें उसी तरह से बिल्कुल 3 वॉल्ट एक LED में मिल जाएंगे तो हमें हर पियर की एक-एक LED यहां से बाइपास कर देता हूँ ठीक है और जो हमारे 13 वॉल्ट है उस पे हमारी फुल रोशनी तेद हो जाएगी और उसके बाद एक में काम सेफटी के लिए भी करूँगा वो भी आप देखना है क्या करूँगा अगर सर्किट के दुबारा से बॉल्ट बढ़ भी जाएं तो हमारी LED दुबारा हीट होगे जलेंगे अब मैं अब मैं एक-एक LED इसकी वाइपास कर दूँगा पांच पीया रहे है टोटल हर प्यार की एक कर दूँगा दो सी तरह हूँ है हर प्यार का मैंने एक-एक बाइपास कर दी LED जिसकी वजह से हमारे इन वाल्ट डॉब हो जाएंगे अब हमें नीड है स्रीफ बारह वाल्ट गी अब हमें जरुवत ही नहीं है ना 13 वर्ल्ट कि जरुड़ा थे या पर ना मैं 14 वर्ल्ट कि जरुड़ा थे यह थे तरह यह दो भी मैं कातेता हूं ठीक, यह पांच नोने मैं इसका बाइपास करती तब मैंने क्वा फटराया है ये असनल पहुड इसका आसेसीं यह इसका positive यह इसका positive यह positive यह positive यह positive अब उसी तरह यह negative यह negative यह negative अब मैंने 4 चार एलिडियों पेरलल कर दी अब हमें यह चार एलिडियों के यह maximum हमें वोल्ट चाहिए 12 वोल्ट लेकिन अगर सर्कृट में हमारे 14 वोल्ट आ रहे हैं बोर वो 14 इस्टेबल रहे बैठे नी वोल्ट जायर सी बाते पहले 5 ती तो दो वोल्ट बैठे रहे थे अब मैंने 4 तो दो वोल्ट नी बैठेंगे अब हो सकता है एक वोल्ट डॉप हो से तो मैं उसके लिए अब मैं इसका रिक्स नी ले सकता दुवारा यह स्ट्रिप अगर वो कम करेगा तो 12 से 11 आएंगे तो बैठे नी सिलो हो जाएगी मतलब हमारा जीनर रेगुलेटर का काम करेगा वोल्ट जो है महां पर बारा से जादा नहीं होने देगा तो मैं एक बारा वोल्ट का देनर लगा दूंगा फिर आप लोग इसकी बैठे नी पर देखिए यह मैं एक काम करता हूं आपको 12 वोल्ट पर इसको चला के दिखाता हूं कि इतनी रोजनी आ लिए इसको मैं इसी तरह पेक करता हूं अब यह इसका नेगटिफ है जो बादिटिफ है इतना हमें ब्राइटनीस फूल मिल गई है इतनी हमें ब्राइटनीस चाहिए थी हमां यहां पे ब्राइटनीस मिल गई है और पहले जो इसकी ब्राइटनीस थी वो बहुत काम की थी यह बगेर इस च्रिक के चेक करता है कितना बोल्ट आए है देदेशन दौस्ट साथ इस होना हमें और देखने कितने ओल्ट रहोंगे स्ट्रिप लबारा हूँ स्ट्रिप लबारा हूँ स्ट्रिप लबान के बाद देखने कितने बोल्ड आरे है 10.5 लगादे नेक्प्रों सेटीगार बंबारा बंदक लब देंकल आरे हैं 44 मॅनल 11.5 बोल्ड आ रहे हैं क्यों कि इसके लिए है 11.5 अब इसका डिस्पले है सही हो गया है पहले 108 परसंट पर इतनी ब्राइटनीस थी अब यह देखें 108 परसंट पर कैसी नदर आ रही है ब्राइटनीस साइट से भी नदर आ रहा है पहले बहुत आई है अब मैं आपको लाइट कोले के भी दिखाता हूं उ पर कि कि मैंनेjan तो दिखणा के लिए मेरे चैनल पर आप लोगों को मुटतली फॉर्ड मिलेंगे और नई नई टेकनिक से चीज को किस तरह साही करना है इसकी LED भी चेंज कर सकते हैं और यह नई भी मार्किट से मिल जाएगी 12 वोल्ड की लागे लगा सकते हैं LED यह टेस्टर से चेक कर सकते हैं आप बोर्ड इसके सही कर सकते हैं बहुत सारे तरीके हैं अभी मैंने इस तरीके से इसकी ब्रैटनिस सही करी है काम करने का अलग अलग तरीके होते हैं आप लोगों को सारे तरीके आने चाहिए नेक्स टाइम में आपको बोर्ड के अंदर कौ सब्सक्राइब कर लें आप लोगों के लिए बहुत कुछ सीकने और समझने वाली वीडियो लाता रहूंगा फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में जब तक के लिए इजादत दे हैं लाफिस